akshay Kumar और Salman Khan बाइक से आते हैं। अक्षय सलमान से फावड़ा लेकर कहते हैं, इस बाइक का ध्यान रखना, चाबी इसी में लगा हुआ है। फिर सलमान बाइक पर बैठ जाते हैं। इधर अक्षय खेत में खुदाई करने लगते हैं। तुरंत उन्हें कपड़े से बंधा हुआ एक मटका मिलता है। अक्षय यह देख चौंक जाते हैं। फिर वह सलमान को बुलाते हैं और कहते हैं, देखो मुझे क्या मिला। सलमान दौड़ कर आते हैं और कहते हैं, जल्दी से खोलो। अक्षय कहते हैं, नहीं, कहीं ये किसी का भभूष तो नहीं। सलमान कहते हैं, मुझे लगता है इसमें खजाना ही है। फिर दोनों लोग उस मटके को खोलते हैं। उसमें उन्हें एक कागज मिलता है। अक्षय कहते हैं, यह तो एक कागज का टुकड़ा है। सलमान कहते हैं, शायद इसी में खजाने का नक्शा हो। फिर वह कागज को खोलते हैं। इस पर लिखा होता है, खजाने का चाबी पास के पेड़ के पास खुदाई करके निकालो। दोनों लोग खुशी के मारे नाचने लगते हैं और दौड़ते हुए पास के पेड़ के पास आते हैं और पेड़ को देखते हैं। फिर अक्षय कहते हैं, यकीनन ये वही पेड़ है। सलमान कहते हैं, तुरंत खुदाई करो। फिर अक्षय खुदाई करते हैं। उसमें उन्हें एक बॉक्स मिलता है। दोनों लोग खुश हो जाते हैं। बॉक्स को खोलने पर उन्हें उसमें एक कागज और चाबी मिलता है। अक्षय कागज को खोलकर पढ़ते हैं, जिस पर लिखा होता है, अब आपको पचास कदम आगे चलकर सीक्रेट दरवाजा मिलेगा, उसी में खजाने का ताला मिलेगा। दोनों लोग चौंक कर नाचने लगते हैं। दोनों लोग भागते हुए ताले के पास पहुंच जाते हैं। तुरंत पास बैठे अर्जुन कहते हैं, ताला खोलने का फीस दस हजार रुपये है। अक्षय कहते हैं, नहीं, मैं नहीं दूंगा। फिर अर्जुन कहते हैं, इस खजाने के तुम हकदार नहीं हो। अक्षय दस हजार रुपये देते हुए कहते हैं, इस खजाने के लिए कुछ भी। अर्जुन खुश होकर वहां से चले जाते हैं। फिर अक्षय ताला खोलकर दरवाजा खोलते हैं। उसमें उन्हें सूटकेस मिलता है। वह खुश हो जाते हैं। दोनों लोग सूटकेस पाकर मन ही मन सोचते हैं, अब तो मैं अमीर हो गया। इधर Allu Arjun भागते हुए आते हैं और अक्षय का बाइक लेकर भाग जाते हैं। दूसरी तरफ दोनों लोग सूटकेस को खोलते हैं। उसमें एक कागज पड़ा होता है। ये देख दोनों चौंक जाते हैं। दोनों लोग एक दूसरे से कहते हैं, मेरा खजाना कहाँ गया? तब अक्षय उस कागज को उठाकर पढ़ते हैं, जिस पर लिखा होता है, लालच बुरी बला है। जब आप यह पढ़ रहे होंगे तब तक आपका बाइक फुर्र हो गई होगी। दोनों लोग चौंक जाते हैं। फिर अक्षय कहते हैं, तुमने बाइक से चाबी निकला था या नहीं? सलमान कहते हैं, मुझे माफ कर दो। अक्षय कहते हैं, चलो बाइक को ढूंढते हैं। फिर दोनों लोग खूब तेज रोते हैं, क्योंकि अब उनकी बाइक खो चुकी होती है। इसीलिए कहते हैं, लालच बुरी बला है।